तो हें हैंसे हम बेकी देने होता है नाथ हर वीडियोगाश में Hu नीकन D750 की आपग्रेट बर्शन है और इस बार इसको हाई लेवल का अपग्रेट किया गया है और फोटोग्राफी के साथ इस कैमरा को आप वीडियोग्राफी में बहुती अच्छे तरह के से इस्तेमाल कर पाऊगा होगा क्यूंकि इसके इसमें दिया गया है फोर की वीडिय करेगा नीकन D780D की स्पेसिफिक्शन की बात की जाए तो इसमें आपको 24.5 मेगा चलका फूल फ्रेम सीमोस सेंसर देखने को मिलेगा और इमेज रिजलेशन की बात की जाए तो इसमें आपको 6048 इंटू 4024 इमेज साइज मिल जाएगा और आयसो है 100 इंटू 51200 इस कमेरा मे आप प्रोसेसर भी बहुत ही आच्छा देखने को मिलेगा और इसमें प्रोसेसर मिलागा एक स्पीड 6 नीकन का जो लेटेस्ट प्रोसेसर है एक स्पीड 6 आपको इमेज प्रोसेसर देखने को मिलेगा इस नीकन D780D में और गईस आप कॉंटीना सूटिंग की बात की जाए तो इसमें आप viewfinder से 7fps और live view से आप 12fps का continuous shoot कर सकते हो और guys इस camera में आपको shutter speed बहुत ही आच्छा देखने को मिलेगा जो आप display में देख रहे हो वो बहुत ही आच्छा shutter speed मिला है generally हर कोई DSLR में आपको 30 second का मिलता है और इसमें आपको 900 second shutter speed मिल जाएगा और आप बात करते हैं number of autofocus point की इसमें दिया गया है 51 autofocus और इनमें से 15 cross drive है guys आप battery backup की बात की जाए तो Nikon D780D से आप आसानी से 2260 photos क्लिक कर सकते हो पार चार्स में मतब ए आम बात नहीं है 2260 photos क्लिक करना मतब इस बार battery बहुत ही आच्छा battery दिया गया है और साथ में आपको इस camera के आंदर दो-दो memory card डालने का जगा मिलेगा guys ए तो हो गया photographic की बात आप करते हैं वीडियोग्राफिक की बात इस camera से आसानी से आप 4K video record कर सकते हैं 30 fps और full HD आपको 120 fps से आप record किर सकते हैं और साथ में आपको इसमें 3.2 इंस का TFT टाच्क्रीन देखने को मिल जाएगा तो यही था आज का वीडियो आई हो वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो का लाइक करो और शेयर करो कॉमेंट करके बताओ एक केमेरा आपको कैसा लगा और मिलते हैं तब तक नए वीडियो के साथ